Hi everyone, welcome to Magnet Brains Hindi Medium, जहाँ पे आपको मिलती है बिल्कुल ही फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। इस पूरे वीडियो में हम देखेंगे हमारी जो बुक है पैनोरमा पार्ट 2 English Reader की, उसी का Chapter नंबर 2 Allergy, जो कि हमने Previous Video में तो डिस्कस कर लिया है, बस उसकी जो एक्सरसाइजेज हैं यानी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो हम देखेंगे इस पूरे सेशन में। कहानी है ये class 10th English Bihar board की। सो वीडियो के बिल्कुल एंड तक बने रहना ताकि आपके सारे डाउट्स जो हैं क्रिस्टल क्लियर हो जाएं। And this is your English educator Palak Rakhyani. So let's begin with the session. Exercises again, जो आपकी पैनोरमा रीडर वाली बुक है, तो रीडर में बेसिकली क्या होता है मैं आपको बता देती हूँ। जब भी हमने लेसन पढ़े हैं, those are really good stories, अच्छी खासी मतलब बड़ी कहानियाँ हैं वो, तो कहानियों में घबराओ नहीं कि मैम इतने सारे पेजेस हैं कैसे पढ़ें। मैंने दिया है ना एक्सप्लेनेशन, उसको एज अ स्टोरी समझो एंड उसमें से कैसे क्वेश्चन आते हैं बहुत ही अच्छे से आपकी बुक्स में दिए गए हैं। कुछ ही questions like they will ask you about the main character, या जो स्टोरी में क्या दिया गया है, what is the summary of the story, like these kind of questions they will ask. ठीक है, सो घबराने की बात नहीं है, एक्सरसाइजेस के क्वेश्चन अपन यहाँ सॉल्व करते हैं। So you can get your notebook और you can even take a screenshot if you want. Alright, चलो beginning with question number 1. What are the symptoms that tell you that you are suffering from any allergic disease? What precaution would you take to overcome it? Now, when I was teaching this lesson in the previous video, I have already told that allergy is something that is related to biology. We all know it, है ना? And we all know कि ये lesson क्यों है भाई English में, क्योंकि everyone should be aware of this thing. तो तुम्हारी बायो तो साथ-साथ में अच्छी होगी एंड English में मार्क्स भी मिल जाएंगे। सो आपको पता होना चाहिए कि allergy कब कहोगे कि इस बंदे को allergy हुई है, ऐसा कौन सा सिम्टम है जो हमें दिखाई पड़ेगा, है ना। और सबसे पहला क्वेश्चन ये है यहाँ तक। सो एवरी टाइम किसी भी क्वेश्चन में दो पार्ट होते हैं, ये बहुत ही मैक्सिमम गलतियां करते हो, चाहे English हो या कोई भी सब्जेक्ट। एक क्वेश्चन में दो पार्ट होते हैं तो जल्दबाजी में आंसर लिखने की खुशी में हम पहला तो लिख देते हैं, दूसरा भूल जाते हैं, है ना। तो पहले आंसर करना और दूसरा भी आंसर करना। दूसरे में तुम्हें क्या बताना है, प्रिकॉशन। प्रिकॉशन यानी क्या बचाव कर सकते हैं। सो हेयर्स द आंसर. मैंने आपके लिए बहुत ही बढ़िया सा आंसर बनाया है जो कि आपकी बुक से ही मैंने लिया है, जो हमने लेसन पढ़ा है। So what is allergy? Allergy is a malfunction of the human immune system causing a violent reaction against normally harmless substances in our natural environment. हमें पता है allergy क्या होती है, क्विकली से फटाफट से रिकॉल करते हैं। हमारा जो इम्यून सिस्टम होता है, जो इम्यूनिटी डेवलप करता है, उसमें गड़बड़ी आ जाती है। तो गड़बड़ी ऐसी आती है कि वो जो है कोई नॉर्मल हार्मलेस सब्सटेंस हो, हार्मलेस यानी कोई भी फूड हो गया, मान लो किसी को जो है लौकी से allergy हो रही है, किसी को इमली से allergy हो रही है, कोई पर्टिकुलर फूड आइटम से, जैसे लेमन से, लेमन से allergy है, जबकि लेमन 5 लोग बैठे हैं सामने वो आराम से खा पाएंगे, लेकिन उस पर्टिकुलर इंसान के अगर इम्यून सिस्टम में दिक्कत है तो उसे allergy हो सकती है। ठीक है, The reaction creates an inflammation which in turn can lead to a variety of symptoms such as hay fever, eczema, asthma and other conditions popularly referred to as allergies. Popularly हमने क्या कहते हैं? एलर्जीज कहते हैं। रिएक्शन कैसे दिखता है? बॉडी में इन्फ्लेमेशन होता है, यानी किसी बॉडी पार्ट में मान लो हाथ में कभी कभार ऐसे अपन ना खुजालते हैं, ऐसे हाथ को इचिंग होती है तो बहुत रेडनेस आ जाती है, स्वेलिंग आ जाती है, तो उसे इन्फ्लेमेशन कहते हैं हम, है ना। और कुछ कुछ सिम्टम्स हो सकते हैं जैसे हे फीवर हो सकता है, सर्दी खांसी, एक्जिमा हो सकता है जो कि स्किन की प्रॉब्लम है, या फिर जो एजमा हो सकता है, ब्रीदिंग में इश्यूज आ सकते हैं, जिन्हें हम पॉपुलरली क्या कहते हैं, एलर्जीज। ठीक है, तो ये तो पहला आंसर हुआ। अब दूसरा आंसर क्या है? दूसरा आंसर हम देंगे दूसरे प्रश्न का, जो कि था प्रिकॉशन के ऊपर। तो प्रिकॉशन क्या क्या ले सकते हैं, जो आपके लेसन में दिया था वही मैंने डाला है। ठीक है, so you will score good marks अगर आप लेसन को अच्छे से पढ़ो तो उसी में से you can write the answer. So आओ पढ़ते हैं भाई। As a precautionary measure against the violent reaction of allergies, we must carefully adopt the following measures. A, to wear pollen masks while moving on the grass or doing house cleaning. B, we should not allow indoor plants, animals, wet clothes, animals, wet clothes and leather producing pollution and making the surroundings dirty. C, in spring season keep windows and door closed, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है पोलन उस टाइम पे हमारा उड़ता है। ठीक है, तो ऐसे तो खैर बहुत सारे आपको दिए गए थे पॉइंट्स, आपको जो पॉइंट्स याद रहते हैं, जो आपको अच्छे लगते हैं वो आप लिख सकते हो। ठीक है, जैसे दो और ले लिए मैंने। D, wash bed sheets, carpets and other clothes at short intervals. E, in case if one can afford, he should use air conditioner in the house and car as well as air filter and dehumidifier. तो इन सब के एक्सप्लेनेशन हम ऑलरेडी पिछले वीडियो में देख चुके हैं, तो कुछ मिस हो गया हो चिंता की बात नहीं है, डिस्क्रिप्शन में सभी चीज़ की लिंक दी गई है, आप वहाँ से देख सकते हो वीडियो को। ठीक है, ये आंसर इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि भाई एग्जाम में आते आंसर है। सो आई वुड श्योरली से कि तुम अपने आंसर बनाओ, बट होता क्या है कभी कभार आंसर बहुत ज़्यादा हम मॉडिफाई कर देते हैं ना, तो इंग्लिश गलत लिख देते हैं। तो दैट्स वाई ऐसे लेसन को अच्छे से पढ़ो ताकि तुम्हें इंस्पिरेशन मिले कि हाँ ये वर्ड्स मुझे यूज़ करना है, जैसे डीह्यूमिडिफायर यूज़ करना है, एयर फिल्टर यूज़ करना है, बाकी थोड़ी बहुत लैंग्वेज आप जो है उसको चेंज कर सकते हो। डन है, चलो coming to question two, which is a very good question. देखते हैं इस क्वेश्चन को क्या है भाई। Which types of common allergic diseases are generally found in children of 0 to 6 years of age? तो या ये आपके एक, um, बोलते हैं जनरल नॉलेज के बेस ऊपर क्वेश्चन है कि ऐसी कौन सी कॉमन एलर्जिक बीमारियां हैं जो कि 0 से लेके 6 यानी जो न्यू बॉर्न बेबीज होते हैं 6 साल की उम्र तक उनमें ज़्यादा पाई जाती हैं। So now this is your common sense, आपका थोड़ा नॉलेज होना चाहिए इसमें, सो डोंट वरी, मैंने आपके लिए दे दिया है यहाँ पे आंसर बढ़िया सा, तो इसे ज़रूर से स्क्रीनशॉट ले लेना। कुछ मैंने रेफरेंस लेसन में से लिया है एंड कुछ मैंने जो है जनरल नॉलेज में से कि इतने साल के बच्चों को कौन सी मैक्सिमम एलर्जिक बीमारियां होती हैं। So genetic and environmental factors are responsible for the allergic diseases generally found in children of 0 to 6 years of age. तो इतनी छोटी उम्र में जो है दो टाइप के हम कह सकते हैं फैक्टर्स होते हैं जो रोल प्ले करते हैं। एक तो होता है जेनेटिक, जेनेटिक हम ऑलरेडी बायो पढ़ते हैं, हमें पता है जीन्स यानी मम्मी पापा दादा दादी से जो आया है हमारे जीन्स में, ठीक है, एक तो वो बीमारियां होंगी। नेक्स्ट जो है एनवायरमेंटल फैक्टर्स यानी आसपास जो जहाँ वो रहते हों, ठीक है, या जिस एरिया में रहते हों, मान लो कोई गांव में रहते हैं, कोई फार्म के पास रहते हैं तो उनको पोलन allergy होने का खतरा ज़्यादा है, कोई बहुत अर्बन एरियाज में रहते हैं तो पोल्यूशन से प्रॉब्लम हो सकती है, so on and so forth, ठीक है। They suffer mostly because of not fully developed immunity and become victims of the allergic diseases, causing a number of diseases due to it. तो पहले हम आंसर को देखो कैसे लिखते हैं, बता देती हूँ, चाहे ये क्वेश्चन हो या कोई भी आए, you can make your answer. Firstly understand the question. अब क्वेश्चन में बात की है एलर्जिक डिजीजेस की, तो तुम उस उम्र के बच्चों में थोड़ा एक्सप्लेन करो एलर्जिक डिजीजेस क्या होते हैं और क्यों ये ज़्यादा प्रोन है इन बीमारियों की, क्यों ज़्यादा चांसेस हैं इन्हें बीमारियां हों, because of not fully developed immunity, क्योंकि अभी उनकी जो है शक्ति, इम्यूनिटी जो है बॉडी की वो पूरी डेवलप नहीं है कि वो रोगों से पूरी तरह से लड़ सकें, ठीक है, और वो जो है विक्टम्स बन जाते हैं एलर्जिक डिजीजेस के। कॉमन मैंने बताई है asthma and allergic skin diseases are the most frequent in this age group. तो ऐसे तो बहुत सारी बीमारियां होती है, लेकिन ज़्यादातर जो ऑब्जर्व की गई है वो एस्थमा यानी ब्रीदिंग की प्रॉब्लम और एलर्जिक स्किन डिजीजेज यानी जो स्किन होती है, चमड़ी होती है, उसमें कुछ कुछ डिजीजेज होते हैं, ठीक है, क्लियर है बिल्कुल। चलो let's come to question number 3 which is very important question, the allergy march, which I feel कि ये बिल्कुल आ सकता है क्वेश्चन, इसके ऊपर कोई ना कोई चीज़ें आ ही सकती हैं। Allergy मार्च काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक था इस लेसन का। So what you need to do, what is allergy march, explain, तो आप लेसन से रेफरेंस ले सकते हैं, मैंने भी समझाया था क्या होता है। So let's go on. In the beginning, allergy often appear in favorable and peaceful conditions in the primary age such as hay fever. तो शुरुआत जब होती है allergy की बिगिनिंग में, तब जो है बहुत ही पीसफुल टाइप की लगती है, ऐसा लगता नहीं है कि कोई बड़ी बीमारी होगी, जैसे छोटा मोटा बुखार आ गया है ना, ऐसी चीज़ें होती हैं। Many people gradually develop allergic conditions over many years before they experience any symptoms relating to it. यानी काफ़ी सारे लोग जो है ना, उसमें उन लोगों में तो सिम्टम ही नहीं आते, बाहर दिखता ही नहीं है कि ऐसी कोई allergy है, लेकिन अंदर ही अंदर शरीर के अंदर वो पनपती जाती है, पेनिट्रेट होती जाती है, बढ़ती जाती है। Sometimes a certain food or drug or an ordinary insect bite becomes the cause of sudden life threatening, which start as eczema or gastrointestinal problem. Such condition turns into asthma involving respiratory systems. तो कभी-कभार क्या होता है, कोई एक पर्टिकुलर फूड या कोई ऐसे आपने दवाई ले ली हो, कोई भी कॉमन सी चीज़ जो शायद इतनी हार्मफुल नहीं हो, लेकिन बॉडी का इम्यून सिस्टम सही नहीं है तो वो बहुत इफेक्ट करती है। और जैसे प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, जैसे एक्जिमा जो कि स्किन की प्रॉब्लम है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल प्रॉब्लम यानी इंटेस्टाइन से रिलेटेड, डाइजेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम आने लगती है, और धीरे धीरे चलते चलते वो प्रॉब्लम बढ़ती जाती है किसमें, ब्रीदिंग इश्यूज में।
Therefore, this direct path of development is widely referred to as the allergy march. तो allergy मार्च यहाँ मार्च महीने का मतलब नहीं है कि कैसे जो है छोटी स्टेज से, जैसे शुरुआत में हे फीवर हुआ, इस छोटी स्टेज से अगर हमने ध्यान नहीं दिया तो वो बढ़ती गई किसमें, एक्जिमा या गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल प्रॉब्लम्स में, और इस पर भी ध्यान नहीं दिया तो ये बड़ी बीमारियाँ बन जाती हैं एज़मा करके, और जो कि लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकती है। तो इस डायरेक्ट डेवलपमेंट को क्या कहते हैं allergy के, allergy march. I hope it is clear. हो जाऊंगी मैं, साइड होती हूँ है ना, फिर तुम जो है आंसर लिख लो, बिल्कुल लिख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लिया करो, ठीक है, to save time. Again an important question. Moving on to question number 4. Name some particular diseases which are caused due to change of weather. Also mention its remedial measures. ऐसे कुछ पर्टिकुलर डिजीजेस बताओ जो कि मौसम के बदलने से, यानी सर्दी, गर्मी, स्प्रिंग, ऑटम, ये सब मौसम आते हैं तो ये डिजीजेस भी आ जाते हैं, और जो है इनके रेमेडियल मेजर्स भी बताओ। रेमेडियल मेजर्स यानी इनसे हम कैसे बच सकते हैं। So let's look at the answer. There are certain diseases which are caused due to the which weather which are also termed under seasonal allergies. ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं लेसन में। दो टाइप की allergy पढ़ी थी, उसमें से एक है सीजनल। सीजनल यानी मौसम के बदलते ही वो allergy बदल जाती है, मौसम के अकॉर्डिंग है। अगर मान लो रेनी सीजन है तब वो टाइप की allergy रहेगी, या मान लो स्प्रिंग सीजन है तो पोलन allergy बिल्कुल पीक पे रहेगी, ठीक। So some of such diseases are eczema और gastrointestinal problem, asthma, inflammation etcetera. The remedial measures for such diseases is to wear a pollen mask, to stay indoors in the morning when the pollen count is at its highest degree and on windy days. यानी जब सुबह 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 के पोलन का अमाउंट बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि क्या होता है सूरज ज़्यादा आते हैं तो जो है फ्लावर्स भी खुल जाते हैं, फ्लावर्स खुलते हैं तो पोलन रिलीज़ करते हैं, तो बहुत ज़्यादा पोलन होता है, तो इस टाइम पे थोड़ा घर में रहा करें। विंडी डेज में पोलन मास्क पहन के रखें। Next, to keep the doors and windows closed during heavy pollination, तो खिड़की दरवाजे बंद रखें जब बहुत ज़्यादा पोलिनेशन हो रहा हो, पाउडरी सब्सटेंस बहुत ज़्यादा उड़ रहा हो फ्लावर्स से, ठीक है। So I hope maximum time तो इतने आंसर देखोगे ना तुमको रेमेडियल मेजर्स तो यूं याद हो जाएंगे चुटकियों पे, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 5 पे आते हैं फटाफट से। Can allergic reactions be life threatening? Name a few such instances of allergy. तो क्या ये एलर्जिक रिएक्शन लाइफ थ्रेटनिंग यानी जानलेवा भी हो सकती हैं? लाइफ थ्रेटनिंग का मतलब क्या होता है हिंदी में? जानलेवा, ठीक है, जानलेवा बीमारी सुना होगा ना। चलो तो देखते हैं आंसर इसका। समटाइम्स, कभी कभी allergic reactions can be life threatening. It becomes fatal if proper precaution is not being taken. तो अपन हर बार की बात नहीं करेंगे, देखो हमेशा आंसर लिखते टाइम बहुत ही बहुत ही फोकस से लिखा करो, ऑलवेज मत लिख देना समटाइम्स। कभी कभार ऐसा होता है कि एलर्जिक रिएक्शन जो है जानलेवा हो सकती हैं, इट बिकम्स फेटल यानी इंसान की डेथ भी हो सकती है अगर आप प्रॉपर प्रिकॉशन नहीं लेते हैं तो।
As for example eczema, gastrointestinal problems, asthma, hay fever etcetera are such sort of life threatening diseases mainly developed due to allergic reactions. तो आपको बहुत ज़्यादा बायो में नहीं जाना है, आपको ना जो लेसन में जितने बीमारियों के नाम दिए हैं ना उतने लिखोगे तो भी चलेगा। Let me tell you, this is not biology, this is English, right? So whatever names are given in the lesson, इतना लिखोगे तो भी बढ़िया, you will get good marks. I hope it is clear. It's just you need to focus on correct grammar, है ना, सही सेंटेंसेस बनाना है, टेंसेस पे ध्यान रखना है। क्लियर है? बिल्कुल डन है। चलो question number six, suggest a few possible ways to avoid allergy. इसी में भी वही पॉइंट्स आएंगे, क्वेश्चन अलग है, आंसर काइंड ऑफ सेम ही है, तो ऐसे पॉइंट्स आएंगे, you can surely write the points. एक गलती मत करना कि एक ही पॉइंट को तीन चार बार अलग अलग तरीके से लिख दिया, डोंट डू दैट, बिकॉज आपकी लेसन में क्लियरली बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स दिए हैं, सो उन्हें याद करो and then you can note them down. So what are the points? It is better to avoid the allergic condition than to cure it through medicines and other remedial measures after inviting it due to our negligence. इस लाइन का मतलब क्या है? अवॉइड करना क्या होता है? यानी कोई बीमारी को पहले तुम तो बिल्कुल ही नेग्लिजेंस यानी इग्नोर करो, निग्लेक्ट करो, ध्यान नहीं दो, लापरवाही जिसे कहते हैं, है ना। फिर बीमारी को तुमने न्योता दे दिया, अब उसके बाद जो है मेडिसिन ढूंढ रहे हो उसको क्योर करने के लिए। तो एक बहुत ही बढ़िया प्रोवर्ब है, there is a proverb, prevention is better than cure, यानी बीमारी को पहले ही ऐसे मेजर ले लो, पहले ही सावधान रहें, सतर्क रहें कि बीमारी ना हो। सो प्रिवेंशन लो भाई। तो प्रिवेंशन कैसे ले सकते हो? यहाँ कुछ मेथड्स हैं। We must adopt the following measures to avoid allergy. Number one, read and understand food labels for people with food allergy just to save from taking contaminated food stuff. यानी जो भी फूड लेबल्स होते हैं, आपको फूड के कंटेंट दिए रहते हैं, पीछे देखोगे ना, कोई भी पैकेज फूड अगर देखोगे, घर का खाना तो बढ़िया ही है वैसे, लेकिन हम मानते कहाँ हैं, पैकेज फूड तो खाते ही हैं, तो पैकेज फूड के बैक साइड पे दी रहते हैं उसके कंटेंट्स, तो कंटेंट्स पढ़ो। अगर आपको फूड allergy है, कोई पर्टिकुलर आपको फूड से allergy है और अगर वो उसमें डला हुआ है तो अवॉइड करो, मत खाओ, है ना। या फिर जो है कंटेमिनेटेड फूड से बचो, ठीक है। डेट चेक किया करो, मैंने डेट कब की है भाई, बेस्ट बिफोर यूज़ कब तक का है, ठीक है। चलो और देखते हैं। Wear a pollen mask when moving on the grass और डूइंग हाउस क्लीनिंग, यानी जब भी आप घर की घास काट रहे हो या ग्रास में जा रहे हो तो कोशिश करो पोलन मास्क पहनो अगर पोलन allergy है तो। Stay indoors in the morning when the pollution is at its highest on windy days, ठीक है। विंडी डेज पे जब जो है हम कह सकते हैं पॉलिनेशन जब हाईएस्ट रहता है, पॉलिनेशन यानी जब ये हमारा पोलन ग्रेन्स उड़ते हैं तब जो है अंदर रहो, खिड़की दरवाजे बंद रखो। Wash sheets, mattress pad and blankets weekly in hot water. जो घर की चद्दरें वगैरह होती हैं, मैट्रेस होती है, वो सब टाइमली धोते रहें, ठीक है। Use physical insecticide, chemical acaricide और टैनिक एसिड सोल्यूशन, यानी घर में जो दीमक वगैरह हो जाती है, माइट्स हो जाते हैं, इन सबको हटाने के लिए जो है आप सोल्यूशंस यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, केमिकल्स यूज़ कर सकते हैं। Is it clear? All right, some measures for those who can afford, ये बुक में ही दिया था। वो लोग जो मेजर्स को अफोर्ड कर सकते हैं थोड़े कॉस्टली होते हैं, जैसे एयर कंडीशनर्स हो गए घर में, कार में, एयर फिल्टर्स हो गए, फिल्टर हो के एयर आएगी जो बैक्टीरिया वगैरह है उससे। Use a dehumidifier, dehumidifier यानी जो वाटर के टेम्परेचर को मैनेज करता है, ठीक है, ह्यूमिडिटी को मैनेज करता है बेसिकली। तो हो, इसमें होता क्या है मैं बताती हूँ कि कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स रहते हैं, for example there are there is some particular species of bacteria जो कि इस पर्टिकुलर ह्यूमिडिटी पे काम करती है, तो ह्यूमिडिटी अगर कम हो गई ना तो वो अपना काम नहीं कर सकती है। सो इज़ द रीज़न कि जो अफोर्ड कर सकते हैं वो ये ले सकते हैं, ठीक है, डन है, कुछ अलग नहीं था, सब लेसन में से था। क्लियर है भाई? तो इसी के साथ हम फिनिश करते हैं एक्सरसाइजेज। आई होप अच्छे से एक्सरसाइजेज पढ़ रहे हो, अपनी पढ़ाई बिल्कुल जारी रख रहे हो, है ना, और ये लेसन इंटरेस्टिंग लगा हो, समझ आया हो, do tell me in the comment section. Video को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना, बिकॉज ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है। Alright, so let me quickly tell you कि ये ना Magnet Brains के टॉप कोर्सेज हैं हमारे चैनल दोनों ही मीडियम में, इंग्लिश और हिंदी मीडियम में, जिस पे हम दे रहे हैं free and quality education. And एक चीज़ और बता दूं भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर है ये कि एट्थ से लेके ट्वेल्थ क्लास तक Magnet Brains Hindi medium पे आपको मिलते हैं सभी सब्जेक्ट के नोट्स, यानी डिटेल नोट्स जो हमारे Expert Teachers यानी हम सभी ने बनाए हैं भाई, आप लोगों के लिए एग्जाम में बहुत मदद मिलेगी। यानी दस किताबें लेने से अच्छा ये नोट्स ले लो तो पढ़ाई बेहतर हो जाएगी। कैसे ले सकते हैं नोट्स? तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, तो वहाँ से आप इन नोट्स को ले सकते हैं। इतनी खुशी है पलक मैम को, है ना, कि डिस्क्रिप्शन ही बोलना भूल गई। डिस्क्रिप्शन में अच्छे से लिंक आप सारी चेक कर सकते हो, वहाँ पे नोट्स को परचेज करो, पढ़ाई करो। Keep learning, till then good bye.